भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश स्तरीय बैठक में शामिल होने के लिए बुधवार शाम को मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हेलीकॉप्टर से राजगढ़ संस्कृति भवन पहुंचे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भाजपा की प्रदेश स्तरीय बैठक को संबोधित करने के बाद पत्रकारों से चर्चा करते हुए कहा कि सितंबर अंत तक अठारह वर्ष से अधिक उम्र के सभी लोगों को वैक्सीनेशन का प्रथम डोज लगाने का सरकार का लक्ष्य है। भोपाल से मुकेश सिंह की रिपोर्ट।
भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक में भाग लेने आया था और संगठन ने जो कार्यक्रम तय किए हैं वो माननीय अध्यक्ष जी ने विस्तार से प्रेस को बताए हैं। इस समय सरकार का अभियान है सितंबर के अंत तक वैक्सीन का डोज, एक डोज, पहला डोज सभी पात्र भाई और बहनों को लगा देना, मतलब अठारह साल से ज़्यादा जिनकी उम्र है उनको लगाना। उस अभियान में हम जुटे हुए हैं। मैं प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी को हृदय से धन्यवाद देता हूं, वो निःशुल्क पर्याप्त मात्रा में वैक्सीन के डोज उपलब्ध करा रहे हैं। पहले डोज के साथ साथ दूसरे डोज की भी हमको चिंता करनी पड़ेगी, इसलिए पहले डोज की अवधि जिनकी पूरी हो गई है उनको दूसरा डोज लगाने पर भी हम जोर दे रहे हैं। मैं प्रदेश की जनता से ये अपील करना चाहूँगा, कई जगह कोविड के पॉजिटिव केसेस आना फिर से प्रारंभ हुए हैं। हमारे पड़ोसी राज्यों में, विशेषकर दक्षिण के राज्यों में लगातार पॉजिटिव प्रकरण आ रहे हैं। केरल की स्थिति सब जानते हैं, महाराष्ट्र में, नागपुर में, मुंबई में फिर केस बढ़ना शुरू हो गए हैं। मध्यप्रदेश में भी दो हफ्तों में पॉजिटिव केसेस बढ़े हैं और इसलिए सरकार तो अभियान चलाएगी ही, लेकिन जनता के सहयोग से क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप, चाहे वो जिले के हों, चाहे वो ब्लॉक के हों और चाहे वो पंचायत के हों, सबको सक्रिय रहने की आवश्यकता है। पहली प्राथमिकता वैक्सीन के डोज हर एक पात्र व्यक्ति को लग जाए, जिनको पहला लग गया उनको दूसरा लगे। दूसरी प्राथमिकता, हम कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करें, संक्रमण फैले ऐसा कोई भी काम हमसे ना हो। तीसरी चीज, तीसरी लहर अगर आई तो उससे निपटने की सारी व्यवस्थाएं सरकार ने बनाई है। ऑक्सीजन बेड, आई सी you bed, बच्चों के वार्ड, ऑक्सीजन प्लांट, उनसे ऑक्सीजन का उत्पादन, ये सारी व्यवस्थाएं हमने की है। लेकिन हमारा प्रयास ये रहेगा कि तीसरी लहर किसी भी कीमत पर ना आ पाए और उसके लिए पार्टी के साथ मिलके, सामाजिक भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलके, सामाजिक संगठनों के साथ मिलके हम लगातार प्रयत्न करेंगे। हमारा सौभाग्य है कि सत्रह तारीख को माननीय प्रधानमंत्री जी का जन्मदिन है। भारतीय जनता पार्टी ने सत्रह से लेके
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।